तो जितेंद्र भाई, अब आपको समझ में आ चुका होगा कि gulabi illi का प्रकोप किस तरह से होता है और हम किस तरीके से उसको पहचान सके कि हमारे पौधे में या हमारी फसल में gulabi illi का अटैक है।
हाँ। हाँ,
तो अब आगे आप क्या चाहते हैं,
अभी इसमें थोड़ी बीमारी लग रही तो इसको कंट्रोल कैसे करें?
कंट्रोल कैसे करें?
हाँ।
ठीक है, हम उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे ताकि आप कभी भी जब भविष्य में स्प्रे करें और हमारे किसान भाई भी स्प्रे करें तो हमेशा ध्यान रहे, gulabi illi के कंट्रोल के लिए हमारी तरफ से जो हम रिकमेंड करते हैं, किसानों को बताते हैं कि उसका रामबाण इलाज gulabi illi का केवल चार प्रकार की कीटनाशकों से ही संभव हो सकता है, जिसमें Fenvalrat बीस परसेंट E C और तीसरा Indoxacarb चौदह दशमलव आठ परसेंट एस सी और उसके अलावा Emamectin Benzoate एक दशमलव नौ परसेंट E C को और उसके अलावा Chlorpyrifos भी हम उपयोग कर सकते हैं।
हाँ।
किसान भाइयों, ये चार की हमारी जब pink bollworm अंदर डेंडू के हो जाती है या फूल से उसकी डेंडू की ओरी के अंदर हो जाती है तो किसान भाई कितना भी जतन कर ले कि मुझे ये स्प्रे करना है और ये स्प्रे करूंगा तो कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन जब gulabi illi की सूंडी अंदर हो जाती है तो आपके सभी प्रकार के इंसेक्टिसाइड वहाँ पे फेल है। क्यों? क्योंकि आप जो इंसेक्टिसाइड उपयोग कर रहे हैं वो संपर्क कीटनाशी उपयोग कर रहे हैं। संपर्क कीटनाशी कैसे कि आप जब घोल बनाकर पौधे पे स्प्रे करते हैं तो ये जैसे आप पत्ता देख रहे हो, इसके संपर्क में आया है हमारा घोल इंसेक्टिसाइड वाला।
हाँ।
अब घोल संपर्क में आया, यदि कीट इसके संपर्क में आएगा तो उसकी मौत निश्चित है। और यदि मान लो कि इसको कोई सी कैटरपिलर इल्ली खा रही है तो उसका भी मरना निश्चित है। लेकिन डेंडू के अंदर इल्ली है, वो यहाँ बाहर खाने आएगी क्या?
नहीं आएगी,
नहीं आएगी ना। दवा अंदर जाएगी?
नहीं जाएगी।
नहीं जाएगी, क्योंकि संपर्क कीटनाशक का काम इतना है कि वो कीट के संपर्क में आए या तो पत्ती के संपर्क में आए तो ही उसकी मृत्यु निश्चित है, वरना आप कोई से भी इंसेक्टिसाइड आपकी फसल में उपयोग करते रहो, आपके यहाँ gulabi illi का नियंत्रण संभव नहीं हो पाएगा। इंसेक्टिसाइड है कि जब इल्ली इसके अंदर रहती है या फूल के अंदर रहती है gulabi sundi की कैटरपिलर, उसमें फ्यूमिगेंट्स का काम करेगा, फ्यूमिगेंट्स का काम करेगा, धूम्रनाशक का काम करेगा। तो जब हम स्प्रे करते हैं उस वक्त वो गैसियस फॉर्म में अंदर जाएगा, अंदर जाएगा जहाँ पे gulabi illi की सुंडी बैठी हुई है उसको तो हंड्रेड परसेंट उसको श्वास रोधक का काम करेगी, एस्फेक्सियन का काम करेगी और उस gulabi illi की सुंडी की मृत्यु सौ प्रतिशत तय हो जाएगी और हमारा डेंडू सुरक्षित हो जाएगा, फूल भी सुरक्षित हो जाएगा। और हमारे किसान का उत्पादन जब वो चुनाई करता है, ख़राब Kapas निकलता है, उसकी क्वालिटी गुणवत्ता कहीं ना कहीं ख़राब होती है। और मेरा अनुभव भी यही कहता है कि हमारे बहुत सारे किसान भाई इस समस्या से कई दिनों से ग्रसित है और gulabi illi की सुंडी का नियंत्रण वो नहीं कर पाते। तो आप सभी किसान भाइयों से मैं गुजारिश करता हूं कि मैंने जो बताया आपको चार इंसेक्टिसाइड के नाम, उसमें सबसे पहले तो किसान भाइयों आप आपके यहाँ कभी भी gulabi illi का आक्रमण यदि दिखता है, उससे ग्रसित फूल या डेंडू दिखता है, तो आप उसका आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। और आशा एवं उम्मीद करता हूं कि आप सभी किसान भाइयों को और आपको भी जानकारी अच्छी लगी होगी और भविष्य में आपके यहाँ जब भी ऐसी समस्या आए, प्रकोप हो, तो आप इन्हीं इंसेक्टिसाइड का उपयोग करें और हमारे द्वारा बताए गए टैक्स आप अपनी फसल में ऑब्जर्वेशन के रूप में हमेशा घूमते फिरते रहे, चेक करते रहे कि हमारी फसल में gulabi illi का आक्रमण तो नहीं हुआ है, फूल अवस्था में या स्क्वायर फॉर्मेशन में या बॉल डेवलपमेंट की अवस्था में।
अच्छी लगी।
तो किसान भाइयों, इसी के साथ में आप सबको धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय किसान। धन्यवाद जितेंद्र भाई।
धन्यवाद।